Good morning friends, I am Rishabh Raj. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आप लोग को YouTube channel N C E R T EDUSERV के माध्यम से क्लास सिक्स लेकर ट्वेल्व तक का बायोकेमिस्ट्री का फिलहाल अभी लेक्चर दिया जा रहा है। उसी संबंध में आज हम लोग क्लास टेंथ का जो टॉपिक बायोलॉजी का जो स्टार्ट किए थे Life process, उसका फोर्थ लेक्चर हम लोग आज देखेंगे। तो हम लोगों ने पिछले लेक्चर्स में हम लोगों ने ये पढ़ लिया था कि photosynthesis कैसे होता है और photosynthesis के दौरान कौन कौन से प्रोसेस होते हैं और कैसे ग्लूकोज बनता है, food बनता है, वहां पर ऑक्सीजन का फॉर्मेशन कैसे होता है, ये सब जान गए थे। autotrophic nutrition का हम लोग हम लोगों ने उसको देख लिया था। तो हम लोगों ने ये देखा था कि autotrophic nutrition जब प्लांट्स करता है तो जो photosynthesis का प्रोसेस प्लांट्स में होता है तो उसमें क्या बनता है, ग्लूकोज बनता है। क्या बनता है? ग्लूकोज बनता है। और ग्लूकोज बनता है। और आपको ये भी बताया गया था कि जो ग्लूकोज एक्स्ट्रा होता है, जैसे कि मान लीजिए कि कुछ ग्लूकोज को प्लांट्स यूज कर लेता है, कुछ ग्लूकोज प्लांट्स पास एक्स्ट्रा होता है। जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज होता है प्लांट उसको किसमें कन्वर्ट कर देता है, स्टार्च में कन्वर्ट कर देता है। किसमें कन्वर्ट कर देता है? स्टार्च में। अब क्यों कन्वर्ट करता है? क्योंकि ये स्टार्च जब प्लांट्स को जब जरूरत होगी, जब वो food मैन्युफैक्चर नहीं कर रहा होगा प्लांट्स, तब यही स्टार्च फिर दोबारा ग्लूकोज में चेंज होकर प्लांट्स को एनर्जी दे सकते हैं। इसको हम conserved food material of plants भी कह सकते हैं। यानी प्लांट्स में जिस फॉर्म में food मटेरियल कंजर्व होता है उसको हम क्या कहते हैं, स्टार्च कहते हैं। ये दोनों क्या है? ये दोनों कार्बोहाइड्रेट्स है। ये क्या है? कार्बोहाइड्रेट्स है। अब यहां सवाल ये उठता है कि प्लांट्स तो photosynthesis के दौरान क्या बनाता है? कार्बोहाइड्रेट्स बनाता है। क्या बनाता है? कार्बोहाइड्रेट्स बनाता है। तो सिंपल सा सवाल यहाँ पर ये उठता है कि जब प्लांट्स कार्बोहाइड्रेट्स बनाता है तो फिर प्लांट, जैसे कि आपको पल्स पता होगा, पल्स यानी कि दाल, वहां से protein मिलता है। तो प्लांट से जब सिर्फ कार्बोहाइड्रेट्स बनते हैं तो वहां से protein कैसे आपको प्राप्त होते हैं या और तरह के कंपोनेंट्स ऑफ food कैसे मिलते हैं, उसके पीछे का एक लॉजिक है। क्लास सेवन पढ़ा था आप लोग को, यहाँ भी हल्का सा आपके NCERT बुक में दिया हुआ है। जैसे कि आपको पता होगा कि मैंने आपको बताया था पढ़ाते समय कि प्लांट्स क्या करते हैं कि अपने रूट्स के थ्रू जो एब्जॉर्ब करते हैं सॉइल से वाटर प्लस मिनरल्स, मैंने मिनरल्स का भी नाम लिया था, उसी मिनरल्स में आपका nitrogen, फास्फोरस या बहुत सारा चीज आता है। तो आइए जनरली हम nitrogen को एग्जाम्पल में लेते हैं। अब nitrogen को प्लांट्स किस फॉर्म में लेता है? nitrates और nitrites के फॉर्म में लेता है। किस फॉर्म में लेता है? nitrates और nitrites. क्लास नाइन्थ में आप लोगों ने पढ़ा था बायोजियोकेमिकल साइकिल, जिसमें आपने nitrogen साइकिल पढ़ा था। आप जानते हैं उसमें एक चीज आपको बताया गया था कि जो nitrogen फिक्सिंग बैक्टीरिया होते हैं वो क्या करते हैं कि nitrogen को फिक्स कर देते हैं, nitrogen को nitrates और nitrites के फॉर्म में चेंज कर देते हैं, और प्लांट्स क्या करता है उस nitrates और nitrites को एब्जॉर्ब कर लेता है, उसको nitrogen मिल गया। अब देखिए होता क्या है जनरली, कार्बोहाइड्रेट्स का फॉर्मेशन जो होता है कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से होता है, यानी कि इसमें तीन तरह के आपके एलिमेंट्स होते हैं, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। जैसे एग्जांपल ग्लूकोज को देखिए ना, C six H twelve O six, क्या क्या है इसमें? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। अब वो होता क्या है कि जो nitrogen प्लांट्स ने लिया उस nitrogen को प्लांट्स इसमें ऐड कर दिया, तो अब क्या हो गया? कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और nitrogen, और इसी से मिलकर क्या बनता है? प्रोटीन बनता है। यानी कहने का अर्थ है कि प्लांट्स जब कार्बोहाइड्रेट यानी कि ग्लूकोज का फॉर्मेशन करता है photosynthesis के दौरान, उसके बाद वो और सारे एलिमेंट्स जिसको वो एब्जॉर्ब किया उसका यूज करके अलग अलग कंपोनेंट्स ऑफ food का फॉर्मेशन करता है। ये तो था autotrophic nutrition की बात। इसके बाद जो अगला mode of nutrition है जो हम लोग को पढ़ना है वो क्या है? Heterotrophic mode of nutrition. कौन सा mode of nutrition पढ़ना है? Heterotrophic nutrition. अब इसमें हम लोग को क्या पढ़ना है थोड़ा सा हम लोग समझेंगे। ये heterotrophic nutrition में क्या पढ़ना है। जैसा कि आप लोग को बता दिया गया है कि ऑटोट्रॉपिक में था कि मतलब जो भी organism है वो mode of nutrition जिसमें कोई भी organism अपना जो food होता है या जो एनर्जी का जो requirement होता है वो खुद से फुलफिल करता है, यानी कि अपना food खुद से प्रिपेयर करता है। लेकिन heterotrophic nutrition में ऐसा नहीं है। Heterotrophic nutrition में यह है कि वो organism जो होता है वो दूसरे पे डिपेंड होता है। मतलब आप कह सकते हैं कि जनरली अगर डायरेक्ट बोले तो प्लांट्स पे डिपेंड होता है, क्योंकि प्लांट्स क्या है? प्रोड्यूसर्स हैं। प्रोड्यूसर या इसलिए इसको कहते हैं क्योंकि प्लांट्स food मैन्युफैक्चर करते हैं। food क्या करता है? मैन्युफैक्चर करता है। जैसे मान लीजिए कि आपके घर में कोई भी सामान आता है, तो कोई भी सामान आता है, जैसे कि मान लीजिए कि कोई पंखा किसी कंपनी का, वो उषा कंपनी का पंखा आता है, तो जो वहाँ जो उषा कंपनी का जो फैन आपके घर में आ रहा है वो कहीं बन रहा होगा फैक्ट्री में, तो फैक्ट्री क्या हुआ? प्रोड्यूसर हो गया। तो प्लांट्स भी तो food फैक्ट्री है, वहां food बनता है, तो क्या हो गया? food का प्रोड्यूसर हो गया। इसलिए प्लांट्स को क्या कहते हैं? प्रोड्यूसर कहते हैं। तो जो एनिमल्स होते हैं वो प्लांट्स पे डिपेंड होते हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, किस चीज के लिए? food के लिए। तो देखिए heterotrophic mode of nutrition मतलब क्या होता है, जनरली आपने बहुत सारे क्लास में, पीछे क्लास में पढ़ा भी है, इसको कह सकते हैं the mode of nutrition in which an organism get their energy या fulfil their energy requirement from other organism, या an organism get their food from other organism. आप कुछ भी कह सकते हैं इसको। अब इसके अंदर जो है आपका जो heterotrophic nutrition है, heterotrophic nutrition के अंतर्गत अब आता है कि डिपेंड करता है कि प्लांट्स जो सॉरी एनिमल्स जो होता है वो food लेता कैसे है, food को लेने का तरीका। अब heterotrophic nutrition बहुत तरह के होते हैं, क्योंकि जो उसका अगल बगल का जो इन्वायरमेंट है एनिमल्स का वो उस बात पर डिपेंड करता है, उसके बॉडी के अंदर का जो स्ट्रक्चर है उस बात पर डिपेंड करता है कि वो किस तरह का heterotrophic nutrition करेगा। जैसे कि आपको मैं समझाता हूं इस तरीके से, जैसे कि देखिए अगर heterotrophic nutrition को हम डिवाइड करें तो इस तरीके से डिवाइड कर सकते हैं, सैप्रोफाइटिक SAPROPHYTIC NUTRITION. अब ये SAPROPHYTIC NUTRITION क्या है? SAPROPHYTIC NUTRITION एक ऐसा न्यूट्रिशन है जिसमें कोई भी organism, किस तरह का न्यूट्रिशन है, ये भी heterotrophic nutrition का ही पार्ट है, यानी कि इसका टाइप्स है, लेकिन ये है, इसमें होता क्या है, इसमें होता क्या है कि कोई organism जब किसी डेड मटेरियल से, डेड यानी मरा हुआ, डेड और डिकेइंग मटेरियल से जब वहां से अपना food लेता है, dead and decaying material, when an the mode of nutrition in which an organism get their food from dead and decaying matter is known as saprophytic nutrition. अब इसमें होता क्या, समझिएगा ध्यान से। जैसे मान लीजिए कोई मरा हुआ जानवर, एग्जाम्पल लीजिए, यानी कि डेड एनिमल, या आप मान लीजिए एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट, यानी कि जो आप कह सकते हैं जो एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट होता है जो एनिमल्स का या प्लांट्स का, जो कुछ भी वो, यानी कोई भी organic matter, कोई भी organic matter जो आपके एनवायरनमेंट में है, तो आपने बैक्टीरिया और फंगी का तो नाम सुना ही होगा। बैक्टीरिया और फंगी क्या करते हैं, उसको डिकम्पोज करते हैं, यानी कि पहले उसको तोड़ देते हैं और तोड़ने के बाद फिर उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं, यानी कि सीधा भाषा में कहते हैं खा जाते हैं, समझ गए ना। यानी बैक्टीरिया क्या करते हैं कि डेड और डिकेइंग मैटर जो होता है, डेड मैटर होता है, एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट होता है, उसको पहले तोड़ देते हैं, समझ गए ना, बाहर ही उसको सिंपल फॉर्म में तोड़ देते हैं, complex फॉर्म में रहता है उसको सिंपल फॉर्म में तोड़ देते हैं, उसके बाद उसको एब्जॉर्ब करते हैं। ये एक अलग तरीका हुआ, क्योंकि ये लोग क्या होते हैं, यूनिसेलुलर organism होते हैं। अब यूनिसेलुलर organism होते हैं तो यूनिसेलुलर organism का ये मतलब तरीका हुआ, एक तो ये तरीका हो गया। और अगर मान लीजिए कि हम दूसरी बात करें अलग heterotrophic nutrition की, उसमें क्या आता है parasitic nutrition, parasitic nutrition. अब ये parasitic nutrition क्या है, इसमें क्या होता है कि कोई organism जो है आपका, वो किसी दूसरे organism लिविंग, वो जिंदा होगा, उससे क्या करता है, वो food लेता है और उसको हार्म पहुंचाता है। जैसे जोक का नाम सुना होगा आपने, समझ गए ना, वो आपके शरीर में सट जाएगा और आपके शरीर से क्या करेगा, खून चूसेगा। तो क्या कर, food आपसे ले रहा है और नुकसान भी आप ही को पहुंचा रहा है। बहुत सारे पैरासिटिक ये होते हैं आपके, जो आप कह सकते हैं उसको, जैसे कि बहुत सारा जो डिजीज काउजिंग बैक्टीरिया होता है, यानी किसी से डिजीज होता है, वो क्या करता है, आपके अंदर रहेगा, आपको हार्म पहुंचाएगा और आप ही से food लेगा, यानी कि आप ही के अंदर पलेगा बढ़ेगा और आप ही को हार्म पहुंचाएगा। तो पैरासिटिक nutrition के अंदर जो organism, यानी मान लीजिए कि organism ए कोई है, वो किसी बी organism पे के अंदर रह रहा है या उससे food ले रहा है, जो भी आप समझिए, जो इन्हीं के अंदर ही रहेगा, food ले रहा है, तो जो ए organism है वो किस क्या कर रहा है, बी वाले से food लेगा और बी वाले को क्या करेगा, हार्म पहुंचाएगा। क्या करेगा, हार्म पहुंचाएगा। तो ये जो बी वाला है ना, ये host होता है, ए का बी क्या हो गया, host हो गया। यानी कि जैसे कि ढील का अभी आप ढील के बारे में जानते हो नहीं, बाद में जो होता है, तो वो क्या करता है, वो आप आपका जो शरीर में जो खून पीता है, यानी कि आप आपसे food लेता है और आप ही को हार्म पहुंचाता है, तो वो क्या हो गया, उसके लिए हम क्या हो गए, host हो गए। या जो leech था उसके लिए हम क्या हो गए, host हो गए। या जो डिजीज काउजिंग बैक्टीरिया, इससे डिजीज होता है, उसके लिए हम क्या हो गए, host हो गए। यानी कि हमसे लेगा खाना, हम लिविंग रहेंगे, हमसे खाना लेगा, हम लिविंग है तब, और हमसे खाना लेगा और हम ही को हम पहुंचाएगा। तो इस तरह के न्यूट्रिशन को हम पैरासिटिक न्यूट्रिशन कहते हैं। और जो मेन हम लोग को जो पढ़ना, जो हम लोग को जानना, जो हम लोग को समझना, वो जो है वो क्या है आपका heterotrophic nutrition के ही अंदर अंतर्गत सब आ रहा है, वो है आपका holozoic nutrition. अब ये क्या है, थोड़ा सा इसको समझे। holozoic nutrition heterotrophic nutrition का वो पार्ट है, वो पार्ट है जिसके तहत आपका जो कह सकते हैं कि कोई organism में किसी भी सॉलिड या liquid food material को डायरेक्ट इंगल्फ कर लेता है और उसके बाद उसका डाइजेशन बॉडी के अंदर होता है। नहीं समझ में आया, ध्यान समझिएगा। हमने जो पहले वाला देखा था सैप्रोफाइटिक में, जो कि वो भी एक heterotrophic nutrition का पार्ट था। सैप्रोफाइटिक में क्या था, पहले बाहर में food मटेरियल को तोड़ा, उसके बाद अंदर लिया। होलोजोइक में क्या है न्यूट्रिशन में कि वो क्या करता है कि सॉलिड और liquid food material को पूरा साबुत अंदर लेगा, उसके बाद अंदर ले जाने के बाद डाइजेशन होगा। समझ रहे कहने का, मैंने बाहर से अंदर लेके गया फिर डाइजेशन हुआ। लेकिन सैप्रोफाइटिक में क्या हुआ था, पहले तोड़ा गया तब अंदर लाया गया। और होलोजोइक में क्या हुआ, पहले अंदर लाया जाएगा तब तोड़ा जाएगा। तो जब कहीं भी किसी भी organism में आपका कोई organism में सॉलिड और liquid food material को इंगल्फ करता है अपने अंदर, तो उसको हम क्या कहते हैं, holozoic nutrition कहते हैं। अब holozoic nutrition में आप जानते हैं, इसमें भी इसका पार्ट्स, अगर holozoic की बात करें तो आपको बात करेंगे herbivorous, herbivorous animals, यानी कि जो क्या करते हैं, जो कि आपका herbivorous animals, herbivorous animal जो आपका प्लांट्स खाते हैं, कार्निवोरस एनिमल जो कि प्लांट्स और एनिमल्स दोनों खाते हैं, और omnivorous sorry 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 herbivorous animal जो कि प्लांट्स खाते हैं, कार्निवोरस एनिमल जो कि फ्लेश खाते हैं, और आपका ओमनीवोरस एनिमल जो कि फ्लेश और प्लांट्स दोनों खाते हैं। ये सब किसमें आता है, holozoic nutrition में आता है। अब holozoic nutrition की अगर हम बात करें तो holozoic nutrition में पांच प्रोसेस आता है, इसको हम लोग देख लेंगे। INGESTION, क्या जी, INGESTION, उसके बाद डाइजेशन, उसके बाद एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन, उसके बाद एसिमिलेशन, एसिमिलेशन, और लास्ट में क्या आता है, EGESTION। अब समझिएगा, पहले HOLOZOIC NUTRITION में जो organism जो organism HOLOZOIC NUTRITION करता है वो सबसे पहले food को अपने अंदर इंगल्फ करता है, यानी food को उठाता है और बॉडी के अंदर लेकर चला जाता है। उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? Ingestion. Taking of food material is known as ingestion. अब उसके बाद अगला काम उसका होता है, जो food मटेरियल अंदर ले गया, जो आपका food मटेरियल है उसको क्या करना, ब्रेक करना, तोड़ना। किसमें? सिंपल फॉर्म में। तो the breaking of complex food material into simple food material is called digestion. ये कौन करता है? जो organism HOLOZOIC NUTRITION करता है। पहले लिया, उसके बाद क्या किया, उसको सिंपल फॉर्म में तोड़ा। अब सिंपल फॉर्म में तोड़ने के बाद उसका क्या करता है? एब्जॉर्प्शन करता है। क्या करता है? एब्जॉर्प्शन करता है। यानी जो food मटेरियल डाइजेस्ट हो गया, जो सिंपल फॉर्म में टूट गया, उस डाइजेस्टेड food को बॉडी क्या कर जाता है? एब्जॉर्ब कर जाता है। This is known as absorption. उसके बाद जो food मटेरियल एब्जॉर्ब हो गया उसका बॉडी यूज कर लेता है। किसके लिए? वर्क करने के लिए। क्योंकि आप जानते हैं कि food मटेरियल क्या है? सोर्स ऑफ एनर्जी है। और food मटेरियल का लास्टिंग काम क्या है? उससे एनर्जी डिराइव करना, और उस एनर्जी का यूज हमारा बॉडी कर लेता है, उस एनर्जी को हमारा बॉडी यूटिलाइज कर लेता है अपना वर्क करने के लिए। तो जिस प्रोसेस के द्वारा बॉडी उस एनर्जी को यूटिलाइज कर लेता है उसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? एसिमिलेशन। और लास्ट का प्रोसेस है ईजेशन, जिसके अंदर या तहत वो जो आपका organism है, जो खाना खाए तो उसके बाद कुछ कचरा भी तो बनेगा, कुछ वेस्ट मटेरियल भी तो होगा, उसको बाहर निकालना, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? ईजेशन। यानी कहने का अर्थ कि एक HOLOZOIC NUTRITION करने वाला organism इतना सारा प्रोसेस एक साथ करता है। Ingestion, taking of food material, digestion आपका क्या कहते हैं उसको, कन्वर्जन ऑफ food मटेरियल, कैसा, फ्रॉम complex टू सिंपल। उसके बाद the digested food material या simple food material can be absorbed in the body. उसके बाद the absorbed food material, sorry our body used the absorbed food material to derive energy and utilize them is known as assimilation. And after the waste material can be removed out from our body is known as ingestion. यानी खाना खाया, खाना खाने के बाद उसको तोड़ा, तोड़ने के बाद उसको एब्जॉर्ब किया, एब्जॉर्ब करने के बाद उस food को यूज किया, यूज करने के बाद कचरा बाहर निकाल दिया। ये आता है HOLOZOIC NUTRITION के अंतर्गत। That's all.